IPL 2022 में बेंगलुरु के विकेटकीपर बल्लेबाज Dinesh kartik कमाल की फॉर्म में है। 36 साल का हो चुका आरसीबी का ये खिलाड़ी इस सीजन में नए रूप में नजर आ रहा है। वे अकेले अपने दम पर मैच फिनिश कर रहे हैं। इस उम्र में जब खिलाड़ी संन्यास लेने के बारे में सोचते हैं तो कार्तिक का ऐसा प्रदर्शन देख सब हैरान हैं। आज वो जिस ऊंचाई पर है वहां तक पहुंचना कार्तिक के लिए इतना आसान नहीं था। उनके सबसे खास दोस्त और उनकी पहली पत्नी ने उन्हें धोखा दिया, जिसके कारण वे अपनी पत्नी से इतने परेशान हो चुके थे कि SuSide करने के बारे में सोचने लगे थे। साल 2007 से 2011 के बीच महेंद्र सिंह धोनी के बाद टीम इंडिया में कार्तिक को विकेटकीपर बल्लेबाज के रूप में दूसरा विकल्प माना जाता था। धोनी को अगर टीम से आराम मिले तो कार्तिक विकेटकीपर के पीछे नजर आते। घरेलू क्रिकेट में उनका प्रदर्शन इतना दमदार था कि उन्हें तमिलनाडु की टीम का कप्तान बनाया गया था, लेकिन एक झटके में सब खत्म हो गया। साल 2007 में दिनेश ने अपने बचपन की दोस्त निकिता वंजारा से शादी की थी। कुछ साल बाद कार्तिक के दोस्त और टीम में उनके साथी खिलाड़ी मुरली विजय से निकिता का अफेयर चलने लगा। वो मुरली के बच्चे की मां बनने वाली थी। ये बात कार्तिक को छोड़ तमिलनाडु के सभी खिलाड़ियों को पता चली थी। अचानक एक दिन निकिता ने कार्तिक को इस सच्चाई के बारे में बताया और उनसे तलाक लेने की बात कही। दोनों के बीच तलाक के बाद निकिता मुरली विजय के साथ रहने लगी। मुरली आईपीएल में चेन्नई के लिए शानदार प्रदर्शन करने लगे। वह लगातार रन बना रहे थे। उनका चयन टीम इंडिया के लिए भी हुआ। वहीं कार्तिक का प्रदर्शन लगातार गिरने लगा। वह टीम से बाहर कर दिए गए। खराब फॉर्म के कारण तमिलनाडु की टीम की कप्तानी उनसे छीनकर मुरली विजय को दे दी गई। कार्तिक डिप्रेशन में चले गए। वो अपनी जिंदगी से इतना परेशान हो गए कि SuSide करने की सोचने लगे। आईपीएल में भी उनके बल्ले से रन नहीं निकल रहे थे। कार्तिक ने अपनी ट्रेनिंग तक छोड़ दी थी। उन्होंने जिम जाना भी बंद कर दिया था। उनके ट्रेनर को चिंता हुई और वह उनके घर गए। ट्रेनर ने देखा कि कार्तिक देवदास की तरह दाढ़ी बढ़ाए हुए एक कोने में बैठे हुए हैं। फिर ट्रेनर ने उनको जोर देकर कहा कि वह अपनी ट्रेनिंग फिर से शुरू करें। कार्तिक जैसे तैसे मान गए और जिम जाने लगे। जिम में ही दिनेश की मुलाकात दीपिका पल्लिकल से हुई। दीपिका और दिनेश की अच्छी दोस्ती हुई। कार्तिक नेट्स पर दोबारा अभ्यास करने लगे और घरेलू मैचों में भी रन बनाने लगे। दीपिका ने कदम कदम पर उनका साथ दिया। एक बार फिर उनको टीम इंडिया के लिए चुना गया। कुछ दिन बाद उन्होंने दीपिका से शादी की। आईपीएल में वो कोलकाता के कप्तान भी बने। 34 साल की उम्र में जब आईपीएल में उनकी कप्तानी गई, तब वे रिटायर होना चाहते थे और सिर्फ फ्रेंचाइजी क्रिकेट खेलना चाहते थे। इस दौरान दीपिका प्रेग्नेंट हुई और साल 2021 में जुड़वा बेटों को जन्म दिया।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।